स्वागत है आपका अपने चैनल Eklavya Study Point पे और मेरा नाम है सचिन और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि 80% स्टूडेंट्स जो हैं वो इस तरीके से पढ़ रहे हैं, 20% जो है वो इस तरीके से पढ़ रहे हैं और आप कैसे पढ़ रहे हो ये मैं आपसे पूछना चाहूँगा। और वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो के अंदर ही आपको पता चलेगा कि 80% और 20% का क्या सीन है। अ, बाकी आपकी कोई भी प्रॉब्लम हो आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, मेरा यूज़र नेम आपके सामने है। तो आपको मैं बताना चाहूँगा कि मैं आपको english पढ़ाता हूँ, ठीक है। फ्लेमिंगो के चैप्टर्स हमने लगभग बना दिए हैं, पोयम स्टार्ट कर रखी हैं, विस्टास के 2 चैप्टर बना दिए हैं, एमसीक्यू की सीरीज आपकी स्टार्ट कर दी है और मोबाइल ऐप के अंदर क्विज जो होते हैं एमसीक्यू क्विज वो भी हमने डालना स्टार्ट कर दिए हैं। तो हम आपके लिए सुबह से लेके शाम तक इतनी मेहनत करते हैं। आपको भी पता होगा कि हमारी कोई इतनी लंबी चौड़ी टीम नहीं है, हम दो ही हैं, सत्येंद्र सर और मैं, जो आपके लिए मेहनत करते हैं सुबह से लेके शाम तक। हम कोई ऐसे ट्रांसलेशन करके और 5 मिनट की समरी नहीं पढ़ाते आपको यहाँ पे english में, ठीक है। अगर ऐसा करना होता तो मेरा कब का सिलेबस खत्म होता, इतना लंबा नहीं खींचता, ठीक है। आपके लिए अगर हम 27 मिनट, 20 मिनट, 17 मिनट इतनी वीडियोस अगर हम लाते हैं और पूरा कंटेंट टाइप करके शुरू से लेके एंड तक एनसीईआरटी से नोट छांट छांट के उसमें से बना के, तो उसमें कुछ तो होता होगा वीडियोस के अंदर, ठीक है। मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ। मैंने, अ, 2019 में ही अपना बोर्ड एग्जाम दिया था। तो 2019 के टाइम पे जब मैं यूट्यूब पे english सर्च मारने जाता था, क्योंकि मैं तो तब स्टूडेंट था, english की वीडियो सर्च मारने जाता था तो मुझे कहीं ऐसी वीडियो नहीं मिलती थी जहाँ मुझे सारा कंटेंट लिखा हुआ मिले ए टू जेड, जितना चैप्टर का मेन होना चाहिए मुझे मिलता था। तो क्या हिंदी में समरी पढ़ा दी किसी ने, 5 मिनट में पढ़ा के कोई जा रहा है, ठीक है, हिंदी में कहानी रटा दी, हिंदी तो समझ में आ गई। जब मैं पेपर में बैठूँगा तो उसको लिखूँगा कैसे मैं, मेरे को तो हिंदी में याद है। अच्छा मुझे याद हो गया कि फ्रांस कौन था, हेमेल कौन था, ठीक है। अब मैं उसको लिखूं कैसे जब मेरे को सामने मेरे स्क्रीन पे english के नोट्स ही नहीं दिए किसी ने और सीधा बस स्टोरी पढ़ा के चला गया वो बंदा या कोई भी था, तो कैसे मुझे याद होगा, मैं कैसे पेपर में लिख पाऊँगा जब मैंने english में मुझे वर्ड से नहीं पता मुझे क्या लिखने हैं। तो ये चीज मैंने फील करने के बाद तभी आपके लिए ये कोर्स मैंने स्टार्ट किया है। ये मैं अपने लिए नहीं पढ़ाता आपको, क्योंकि मेरी 12th हो चुकी है। ये english का कोर्स आपके लिए बनाया गया है और यूनिक बनाया गया है, ठीक है। बेस्ट नोट्स, ये जो थंबनेल पे लिखा हुआ है बेस्ट वीडियो ऑन यूट्यूब, ये ऐसे ही नहीं लिखा है, इसका मतलब है पीछे, इसका मतलब ये है कि आपके लिए यहाँ पे मेहनत की गई है इसके अंदर, ठीक है। और आप इसको जब पढ़ोगे एंड तक आपको क्वालिटी खुद पता चल जाएगी, कहने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। और इसके पीछे लगती है मेहनत। अगर मैं चाहता तो वही समरी आपको मैं पढ़ा सकता था 5 मिनट के अंदर हिंदी में, सीधी सीधी बिना कुछ लिखे, और आपका काम बन जाता अभी के लिए। लेकिन जब एग्जाम में जाते तो क्या लिखते आप, हिंदी की कहानी तो आएगी नहीं आपको वहाँ पर लिखने के लिए, वहाँ तो आपको क्वेश्चन आंसर्स लिखने हैं और आपको लॉन्ग क्वेश्चंस लिखने हैं, और उसके लिए आपको चैप्टर अच्छे से पढ़ा होना चाहिए। तो वो चीज़ हम आपके लिए यहाँ पे करते हैं। तो हम चाहते हैं कि आप भी वैसा ही रिस्पॉन्स दो हमें वापस, ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे। अब आपको बताना चाहूँगा कि 80% कौन से बच्चे हैं जो किस तरीके से पढ़ रहे हैं, वहीं 20% वो कौन से बच्चे हैं, ठीक है।
तो कुछ ऐसे बच्चे हैं जो आलस का शिकार हैं। पहले मैं ट्वेंटी परसेंट वाले बच्चों की बात कर रहा हूँ, ठीक है। आलस का शिकार हैं, नींद का शिकार हैं, कभी पढ़ लिया तो कभी नहीं पढ़ा, ये इनका चला आ रहा है पूरे लॉकडाउन से ही। आलस, नींद, सोना, सुबह उठना दस बजे ग्यारह बजे उठना, खाना पीना, मोबाइल चलाना, गेम खेलना, सो जाना, फिर रात होती है फिर खाना खाना, फिर बारह एक बजे तक मोबाइल चलाना, फिर सो जाना। ये शेड्यूल चल रहा है अगर आपका, तो आपको लेट डूबेगा। आप अपना स्कूल छोड़ दो, क्योंकि ट्वेल्थ क्लास आपको लास्ट क्लास ऐसी होती है जो आपको ज़िंदगी के सबसे ज़्यादा परसेंटेज दिलवाती है, और ट्वेल्थ क्लास के ही नंबर आगे मायने रखते हैं। आपने छठी सातवीं आठवीं में क्या किया कोई नहीं याद रखता, ठीक है। तो ये जो बच्चे हैं आलस का शिकार, आपकी ये बीमारी दूर हो जाती है जैसे जैसे धीरे धीरे बोर्ड एग्जाम नज़दीक आते हैं। तो आप ये मत समझो बोर्ड एग्जाम दूर हैं, बोर्ड एग्जाम आने ही वाले हैं। जनवरी जा चुकी है लगभग, फरवरी भी जल्दी चली जाएगी, दिन कम ही होते हैं फरवरी में, पूरा महीना भी नहीं होता। मार्च में आपके प्रैक्टिकल्स होंगे, अब तो स्कूल्स भी खुलने वाले हैं। और आपको मैं बता दूँ कि अब ज़्यादा दूर नहीं है एग्ज़ाम। ये आलस का जो शिकार है, अपने इस आलस को दूर कर दो, ठीक है, आपको ही फ़ायदा मिलेगा इसका। क्योंकि मैं आपको बता दूँ कि मैं दोनों तरीके का स्टूडेंट रह चुका हूँ, एक आलसी, नींद का शिकार, और कभी पढ़ लिया कभी नहीं पढ़ लिया इस टाइप का भी, और दिन रात मेहनत करने वाला भी। टेंथ क्लास में मेरी 58% थी, मैं बिल्कुल नहीं पढ़ता था, बहुत घूमता था, मस्ती करता था। दसवीं के बाद जब मेरा रिजल्ट आया 58% का, बहुत शर्म आई देख के, और लगा कि अगर कुछ अब नहीं किया तो आगे लोग हंसेंगे हम पे, अगर 58% कुछ नहीं होते आज के टाइम पे, ठीक है। उसके बाद में जो मेरे अंदर आग लगी मोटिवेशन की, तो मेरे ट्वेल्थ में 97 के करीब परसेंटेज बनी। तो वो दो साल के अंदर जो मैंने मेहनत करी वो 58 से ही मैं उसको वहाँ पे लेके गया था, ठीक है। मैं बचपन से टॉपर नहीं था, या मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ना आज, तो वो मेरे दो साल की मेहनत ही है इलेवन ट्वेल्थ की, जो मैं आज आपको पढ़ाने के काबिल हूँ, आपको समझा रहा हूँ कुछ बात, ठीक है। तो बात को समझना है, आलस को दूर कर दो, कुछ काम नहीं आएगा, आगे कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, वरना वही पाँच दस हजार की जॉब करते फिरोगे और कुछ नहीं मिलेगा आगे। तो कुछ ऐसे भी बच्चे हैं जो अभी तो बोर्ड एग्जाम बहुत दूर है, ये चीज़ इनके दिमाग में बसी हुई है कि एग्जाम पोस्टपोन हो गए, बोर्ड एग्जाम बहुत दूर है। तो ये चीज़ ना आपको बता दूँ, ये जो तीन महीने मिले हैं आपको, तीन साढ़े तीन महीने, ये आपको किसी चीज़ के लिए मिले हैं, ये समझ लो भगवान ने आप पे दया कर दी कि आपको इतना टाइम मिल गया रिवीजन का, प्लस में एडिशनल सब्जेक्ट और लैंग्वेज सब्जेक्ट का सिलेबस पूरा करने का। वरना जो मार्च में एग्जाम हुआ करते थे ना, तो लैंग्वेज सब्जेक्ट को तो करने का टाइम ही नहीं बचता था, हिंदी इंग्लिश को, और साथ में जो फिजिकल एजुकेशन या और जो एडिशनल सब्जेक्ट होते हैं उनका टाइम तो छोड़ ही दो, बिल्कुल टाइम नहीं मिलता था। ये तीन साढ़े तीन महीने अपने एडिशनल सब्जेक्ट्स को, लैंग्वेज सब्जेक्ट्स को दे दो जी जान लगा के, अगर आपने दिसंबर तक अपने मेन सब्जेक्ट पढ़ लिए हैं तो ठीक है, नहीं पढ़े तो एक टाइम टेबल बनाओ और अपना उसके हिसाब से चलो, क्योंकि बहुत बच्चे कमेंट करते हैं कि सर टाइम टेबल बता दो।
मैं आपको बता रहा हूँ, दुनिया का कोई आदमी नहीं है जो आपको टाइम टेबल बता सके जो आपके काम आए, क्योंकि आपको अपनी जिंदगी का खुद पता है आपको क्या करना है। जरूरी नहीं कि आप दिन में खाली हो तो अगला बंदा भी खाली हो, हो सकता है कि उसको घर के कुछ काम होते हो, या जरूरी नहीं कि आप रात को पढ़ते हो तो सभी पढ़ते हो रात में। तो टाइम टेबल हर किसी का अपनी दिनचर्या के अनुसार होता है, जैसा जिसको टाइम मिले वो तब पढ़े, ठीक है। टाइम टेबल का कोई प्रेशर नहीं होना चाहिए कि हाँ मुझे इसी टाइम सुबह चार बजे उठ के पढ़ना है, जरूरी नहीं है भाई, क्यों चार बजे उठ के पढ़ना है, जिस टाइम जिसको मन करेगा तभी तो कोई पढ़ेगा, या जरूरी नहीं सारी सारी रात पढ़ना है, ठीक है। तो जब टाइम करे, जब टाइम मिले तब पढ़ो, और एग्जाम दूर है ये चीज अपने दिमाग से निकाल दो। अब मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि हमने मोबाइल ऐप में आपके लिए अपने क्विज स्टार्ट कर दिए हैं, ठीक है। क्विज आपके फ्री ऑफ कॉस्ट है, इकोनॉमिक्स, इंग्लिश, हिंदी के भी जल्दी आ जाएंगे, और आपके home science, physical education, pol science, ठीक है, और हिस्ट्री, ये सारी चीजों के आपको क्विज, डेली क्विज आपको मिल रहे हैं। जाइए उसको अटेम्प्ट करिए, अपनी नॉलेज को देखिए आपने चैप्टर से कितना सीखा। और आपको बता दूं बोर्ड एग्जाम का पैटर्न आपको पता ही होगा कि एमसीक्यू क्वेश्चंस आपके आने वाले हैं, तो आप क्विज को जरूर अटेम्प्ट करिए। अब मैं आपके सामने एक फोटो दिखाता हूँ। ये एक लड़के ने मुझे लिख के भेजा था, जो मैंने नोटिस आपको टास्क के तौर पे दिया था कि आप मुझे लिख के Instagram पे भेजना। सैकड़ों बच्चों ने नोटिस भेजे हैं मुझे लिख के। अब मैं उन्हीं बच्चों की बात करूंगा जो 80% में आते हैं, ठीक है। तो सैकड़ों बच्चों ने लिख के भेजे हैं, सबका नाम अभी मैं इस वीडियो में नहीं बता पाऊंगा, वीडियो लंबी हो जाएगी। आपके लिए एक सेपरेट वीडियो जल्दी लाऊंगा, मेरा वादा है आपसे, जल्दी लाऊंगा, जिसमें जिस भी बच्चे ने मुझे अपना होमवर्क, अपने टास्क लिख के भेजे हैं नाम के साथ, उनका टास्क यहाँ पे मैं दिखाऊंगा वीडियो में। तो सैकड़ों बच्चे हैं जो मेहनत कर रहे हैं, बात जो मैं कहता हूँ उसको समझते हैं, कहने की जरूरत नहीं पड़ती उन्हें बार बार, और वो अपने काम पे बिल्कुल खरे हैं, ठीक है। नोटिस लिख के भेजा मुझे, और एक और लड़के ने नोटिस लिख के भेजा था। आने वाले वीडियोस में मैं नाम भी बताऊंगा किस किस ने भेजे थे। तो सैकड़ों हजारों नाम आते हैं, अब मैं सबके तो मैं लिख नहीं पाऊंगा, जितने मेरे पे आएंगे मैं जरूर आपके सामने दिखाऊंगा। और अब मैं आपको बताता हूं कि हमारी इंग्लिश की E book अवेलेबल है। अगर आपको नहीं पता E book क्या है, तो E book most important questions की एक ऐसी पीडीएफ होती है जिसमें आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलते हैं एमसीक्यू के साथ में, लॉन्ग क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन सब कुछ होता है उसके अंदर। तो बोर्ड एग्जाम के लिए काफी हेल्पफुल होती है। और मैं आपको बता दूं कि उसमें से बहुत क्वेश्चन आपके आते हैं E book के अंदर, क्योंकि E book जो है वो बहुत मेहनत के साथ बनाई जाती है, कठोर मेहनत करके बहुत सारी चीजें देखनी पड़ती हैं, कौन-कौन से क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, उनको एक तरफ करना होता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है छांटने होते हैं, उसके बाद जाके वो तैयार होती है। तो जो इंटरेस्टेड है वो ले सकता है, जो कुछ करना चाहता है आगे, जो इंटरेस्टेड नहीं है उसके लिए कोई कंपलसरी, कोई प्रेशर नहीं है। बहुत बच्चे बहाने बनाते हैं, सर हमारी स्टोरेज फुल है मोबाइल ऐप की, वो हमारे मोबाइल की स्टोरेज फुल है, ऐप कैसे डाउनलोड करें, E book की पीडीएफ दे दो। ऐसे नहीं होता, आपका जो ये बहाना है ये नहीं चलेगा। अगर आपको चाहिए तो आप किसी भी तरीके से अपनी स्टोरेज खाली करिए, कोई एक जीबी का मोबाइल ऐप नहीं होता है, ठीक है। आप स्टोरेज अपनी खाली करिए, आपके साथ जो भी आपका बहाना है, जो भी आपकी समस्या है, तो आपके ऊपर कोई कंपल्सेशन नहीं है कि आपको लेनी ही लेनी है। आप लेना चाहो, अपने लिए कुछ करना चाहो तो आप ले सकते हो, नहीं लेना चाहते तो आप पे कोई कंपलसरी नहीं है। वीडियोस हमारी आ रही हैं जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, क्विज फ्री ऑफ कॉस्ट है, वेबसाइट पे जो हम जल्दी देंगे फ्री नोट्स वहाँ भी मिल जाएंगे आपको, ठीक है। तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है कि अगर आपके पास कोई बहाना है तो आप अपना बहाना अपने पास रखिए, आपके ऊपर कोई प्रेशर नहीं डालेगा कि आपको E book परचेज करनी है। आपको मैं एक बार स्टेप बता देता हूँ जो कि इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स हैं E book लेने के लिए। तो सबसे पहले मोबाइल ऐप को डाउनलोड करना, डाउनलोड करने के बाद अपना लॉगिन कर लेना रजिस्ट्रेशन करके, और फिर आपके सामने ये ऑप्शंस आएंगे। इसके अंदर आपको जाना है स्टडी मटेरियल के अंदर। स्टडी मटेरियल में जब आप आओगे तो आपको E book लिखा हुआ मिलेगा, इस पर क्लिक करना। Then आपके सामने यहाँ लिखा आ जाएगा english E book class twelfth. यहाँ पे बाय now पे जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने पेमेंट गेटवे खुल जाएगा, जहाँ आपको अपनी डिटेल्स डाल के आप आगे जाके परचेज करोगे और E book आपके ऐप के अंदर आ जाएगी, ठीक है। और आप उसको अच्छे से पढ़ना, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उसके अंदर जो कि बोर्ड एग्जाम में आते हैं। तो आप इंटरेस्टेड हो तो आप ज़रूर लेना, ऑल the best. और आगे आपको बताना चाहूँगा कि बहुत सारे बच्चे जो हैं वो होमवर्क भी लिख के भेजते हैं मुझे। मैंने आपके सामने आज एक दो स्क्रीनशॉट लगाए हैं, ठीक है, ताकि आपको भी पता चले कि आप ही के जैसे और भी बच्चे हैं जो एक्टिव हैं। अगर आप ये याद रखना कि किसी ने कहा है कि आप अगर आज सो रहे हो तो ये याद रखना कि आपकी जगह कोई और जाग रहा होगा और वो मेहनत कर रहा होगा और वो आगे निकल जाएगा, आप सोते रह जाओगे, ठीक है। तो बच्चे ये वही हैं जो जाग रहे हैं और अच्छे से मेहनत कर रहे हैं अपने बोर्ड एग्जाम में मार्क्स को अचीव करने के लिए। हिस्ट्री, english बहुत अच्छी मेहनत कर रहे हैं बच्चे और अपने आंसर्स लिखते हैं, चाहे जैसा भी लिखते हैं, परफेक्शन आए ना आए पर वो कोशिश करते हैं, ठीक है। आप देखोगे ये कितने संघर्ष के साथ इसने, मतलब चाहे राइटिंग इतनी अच्छी खास ना लग रही हो पर एटलीस्ट लिखा तो सही उसने कुछ ना कुछ, ठीक है। तो आप अपनी कोशिश करो, कुछ ना कुछ लिखो। जैसे ही हेडिंग्स बनाई है अब किसी ने यहाँ पे, तो वो हेडिंग में सिर्फ उसने, ए, डेढ़ लाइन में इसको लिखा है, पर उसने कुछ लिखा तो सही है एटलीस्ट। आगे बढ़ते हैं। तो जो ऐसे बच्चे हैं जो अभी तक सोए हुए थे, बहुत अच्छी मैंने आपको चीज़ बता दी है इसके अंदर कि जो वो ट्वेंटी परसेंट है वो सोए हुए हैं, इस बीमारी के अंदर वो गुजर रहे हैं कि बोर्ड एग्जाम दूर है, तो वो आप जाग जाओ, प्रैक्टिकल जल्दी स्टार्ट होने वाले हैं, स्कूल्स खुलने वाले हैं, और फिर आपको ट्वेल्थ के बाद कोई नहीं आप पे प्रेशर डालेगा कि आप पढ़ लो, ठीक है। ट्वेल्थ क्लास तक हम भी आपको बोलते हैं कि आप कुछ कर लोगे तो आगे आपको ही काम आएगा, वरना ग्रेजुएशन में आके कोई किसी को नहीं कहता कि आप पढ़ो, ठीक है। वहां पे आपको तीन साल मिलेंगे आराम से मौज मारना। ये ट्वेल्थ क्लास में पढ़ोगे तभी आगे वहां पे तीन साल में मौज मारने जा पाओगे, वरना कहीं पे आप जॉब कर रहे होगे जो मैंने आपको बताया था किसी के अंडर में। तो आपको खुद का अपना मास्टर बनना है या किसी के अंडर जाके काम करना है, ये अब आपके ऊपर है। तो इस वीडियो में यही आपको बताना था कि जाग जाइए, अपने जो एडिशनल सब्जेक्ट्स हैं और जो लैंग्वेज सब्जेक्ट हैं उनके ऊपर मेहनत करना शुरू कर दीजिए। आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा फिजिकल एजुकेशन की, होम साइंस की और english की प्लेलिस्ट की, तो आप उसको ज़रूर देखना। बाकी E book जो इंटरेस्टेड है वो ले सकता है, जो नहीं है उसके लिए कोई कंपलसरी नहीं है। तो इस वीडियो में इतना ही। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आप कैसे हो, अस्सी परसेंट वाले हो या बीस परसेंट वाले हो, सच्चाई से बताना। मैं आपके कमेंट का इंतजार करूंगा। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।